पूर्व काल में बना मौदा में कनहा नदी पर बना पुराना पुलिया आज जीन अवस्था में हैं लेकिन आज भी इस दोका दायक पुलिया से वहानों का अवगवन शुरू होने के कारण इस जगा बड़ा हथसा होने की संभावना को देखते हुए प्रशासन द्वारा इस पुलिया को बंद करने की मांग सामाजिक कारेकरता नरेश मोड़करे ने की है दो साल पूर्वबार के कारण यह पुलिया शतिग्रस्थ हुआ था इसे दुरुस्त करने के लिए 40 लाख रुपए खर्च किये गए लेकिन दुरुस्ती का काम निक्रष्ट दरजे का होने के क पिछले दिन आए बार में फिर से यह पुलिया शतिग्रस्थ हो गया इस प्रकार का आरोप मोड़करे ने लगाया है इस पुलिया को दुरुस्त करे यह पुलिया आवगमन के लिए बंद करने की मांग मोड़करे ने की है मौदा से बीसीय न्यूस के लिए संजे गेडेक एक रिपोट